Hey future toppers, I hope आप सभी एकदम बढ़िया होंगे। Class twelve political science rapid series की एक और बहुत ही शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम करने वाले हैं chapter environment and nature resources का रैपिड रिवीजन। अगर इस वीडियो को आप बहुत अच्छे से देख लेते हैं तो इस चैप्टर में आपको फुल मार्क्स लाने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो चलिए सीधे इस वीडियो को चालू करते हैं। तो सबसे पहले टॉपिक में हम इन्वायरमेंटल कंसर्न्स की बात कर लेते हैं जो हमें ग्लोबल पॉलिटिक्स में देखने को मिल रहे हैं। पहला पॉइंट है रिसोर्स स्ट्रेन। आप सभी को मालूम है हमारा जो कल्टीवेबल लैंड है जहां पर हम क्रॉप्स वगैरह उगा सकते हैं वो बेयरली एक्सपेंड कर रहा है, और जो एग्जिस्टिंग है उसकी भाई फर्टिलिटी खत्म होती जा रही है, तो बहुत दिक्कत वाली बात है। फिर ग्रास लैंड्स की बात करते हैं तो जानवरों ने कुछ ज़्यादा ही चर लिया है, ये भी दिक्कत वाली बात है। और फिशरीज को इतना ओवर हार्वेस्ट कर लिया है हमने, मतलब हम रिसोर्सेज को इतना ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे हैं कि कितनी स्पीशीज़ तो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। तो ये भी एक बहुत प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, आगे हमें इसका सामना करना ही पड़ेगा। वाटर बॉडीज़ को भी हम पल्यूट करते हैं, डिप्लीशन हमें देखने को मिल रहा है, जिस चक्कर में क्या होता है भाई, फूड प्रोडक्शन बहुत लिमिट हो गया है, तो ये भी दिक्कत वाली बात है। फिर इसके बाद अगर हम ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2016 की बात करते हैं तो 663 मिलियन लोग ऐसे हैं जिनके पास सेफ वाटर का एक्सेस नहीं है। 2.4 बिलियन ऐसे लोग हैं जिनके पास सैनिटेशन नहीं है प्रॉपर, मतलब यहाँ पर दिया हुआ है सैनिटेशन की कमी होने की वजह से 3 मिलियन से ज़्यादा बच्चे हर साल मर जाते हैं। फिर थर्ड पॉइंट में नेचुरल फॉरेस्ट की बात कर लेते हैं। हम सबको मालूम है जो फॉरेस्ट होते हैं वो क्लाइमेट को स्टेबलाइज करते हैं, वाटर सप्लाई को वो अच्छे से मॉडरेट करते हैं, बहुत बायोडिवर्सिटी को वो अपने अंदर रखते हैं। मतलब फॉरेस्ट वगैरह नहीं रहेंगे तो हमारी बायोडिवर्सिटी ही खत्म हो जाएगी, उनके लिए घर है ये। लेकिन इसके बाद भी हम फॉरेस्ट को काटते जा रहे हैं, जिसके कारण बायोडिवर्सिटी का लॉस तो हो रहा है, साथ में डिस्प्लेसमेंट भी देखने को मिल रहा है। फिर ओजोन डिप्लीशन आपने छोटी क्लास में ही पढ़ा होगा, ओजोन होल हमें देखने को मिलता है स्ट्रेटोस्फेयर में, तो ये भी दिक्कत की बात है क्योंकि फिर डायरेक्टली सन की रेज हमारे ऊपर आएंगी, बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स वगैरह हो सकती हैं, डिसीजेस हो सकती हैं, हमारी ह्यूमन हेल्थ को खतरा है। और कोस्टल पोल्यूशन, भाई लैंड बेस्ड एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा कोस्टल वाटर को पल्यूट करती हैं। आपने देखा होगा बीचेस वगैरह में कितना प्लास्टिक हमें देखने को मिल जाता है। तो अगर इस चीज़ को अच्छे से चेक नहीं करा गया, अच्छे से इन चीज़ों को ठीक नहीं करा गया, तो हमें मरीन लाइफ का बहुत ज़्यादा डिग्रेडेशन देखने को मिलने वाला है। इसके बाद अगले टॉपिक में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि हम नेचुरल फिनोमिना को Political Science में क्यों पढ़ रहे हैं, हमें ज्योग्राफी में पढ़ना चाहिए। तो ऐसा नहीं है, जो इन्वायरमेंटल इशूज़ हैं ये हमें ज्योग्राफिकल लगते ज़रूर हैं, लेकिन इनका पॉलिटिक्स में भी इम्पैक्ट हमें देखने को मिलता है। तो चलिए पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस की बात कर लेते हैं कि इन्वायरमेंटल एक्शन के क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। नंबर वन निकल कर आता है, कभी भी डिग्रेडेशन अगर हो रहा है तो वहां पर गवर्नमेंट का रोल होता है गवर्नमेंट को आगे बढ़ना पड़ता है। स्वच्छ भारत अभियान अगर इंडिया में चल रहा है तो गवर्नमेंट चला रही है। तो भाई जहाँ पर भी गवर्नमेंट का रोल आएगा तो वहाँ पर पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस तो हमें देखने को मिलेंगे ही। साथ में बहुत सारे इश्यूज ऐसे रहते हैं जो ग्लोबल रहते हैं, मतलब एक अकेली गवर्नमेंट कुछ भी नहीं कर सकती, पूरे वर्ल्ड का कोऑपरेशन जरूरी है, तो इसलिए भी ये पॉलिटिकल है नेचर में। साथ में अगर हम इन्वायरमेंटल या फिर रिसोर्स के इश्यूज की बात करते हैं तो ये पॉलिटिकल इसलिए भी है क्योंकि ये पावर डिस्ट्रीब्यूशन को भी अफेक्ट करते हैं। किसकी कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किसको क्या करना पड़ेगा, रूल्स रेगुलेशन। कभी भी अगर हम ग्लोबल लेवल पर कोऑपरेशन कर रहे हैं तो सेट ऑफ रूल्स रेगुलेशन रहते हैं, ट्रीटीज रहती हैं, तो इसलिए ये पॉलिटिकल और है। फिर देखिए अगर हम बात करते हैं कैसे अवेयरनेस फैली, तो अगर हम बोलते हैं Political Science में एंट्री कैसे हुई, कैसे इसमें हम और जान रहे हैं एनवायरनमेंट के बारे में, तो इन्वायरमेंटल जितने भी कंसर्न्स हैं ना, इनका पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस हमें 1960 से देखने को मिला। क्लब ऑफ रोम ने 1972 में एक रिपोर्ट पब्लिश करी जिसका नाम था लिमिट्स टू ग्रोथ। इसमें इन्होंने हाईलाइट करा कि जो पॉपुलेशन बढ़ रही है ना इतनी तेजी से, इसी के कारण हमें रिसोर्स डिप्लीशन देखने को मिल रहा है। तो इन्होंने एक अलर्ट दिया था कि भाई पॉपुलेशन को इतनी तेजी से नहीं बढ़ना चाहिए। फिर यूनाइटेड नेशन और बाकी ग्लोबल एक्शन हमें देखने को मिलते हैं। अगर हम यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की बात करते हैं, और भी बहुत सारी एजेंसीज हैं, ये कॉन्फ्रेंसेस वगैरह करते रहते हैं, पढ़ाई करते रहते हैं, रिसर्च करते रहते हैं और साथ में मिलकर फिर कुछ ना कुछ करते हैं, एक्शन लेते हैं। तो रिजल्ट क्या हुआ, जब ये सारी चीज़ें होने लग गई ना ग्लोबल लेवल पर, तो फिर एक इन्वायरमेंट मेजर इशू बनकर आया हमारे ग्लोबल पॉलिटिक्स में। अब इसके बाद इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक 1992 अर्थ समिट की बात कर लेते हैं, जो हमें रियो डी जेनेरियो ब्राजील में देखने को मिली थी। इसका ऑफिशियल नेम था United Nations Conference on Environment and Development. इसमें टोटल 170 स्टेट्स हमें देखने को मिले थे, बहुत सारे एनजीओ आए थे और मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस देखने को मिले थे। हुआ यूँ कि 1987 में हमें ब्रंटलैंड रिपोर्ट देखने को मिली जिसका नाम था आर कॉमन फ्यूचर। इसने हमें वार्न करा कि इकोनॉमिक ग्रोथ का जो हमारा अभी करंट का पैटर्न है, मतलब जिस तरीके से हम इकोनॉमिक ग्रोथ को अचीव करना चाह रहे हैं, ये सस्टेनेबल नहीं है, लंबे समय तक नहीं कर पाएँगे आप। स्पेशली उन नेशन की बात करी जा रही थी जो इस समय इंडस्ट्रियलाइजेशन के फेज में थे। तो इसके बाद फिर लोगों को लगा यार कुछ तो करना पड़ेगा, ये चीज़ें सही नहीं हो रही हैं। अब इसके बाद यहाँ पर इंटरेस्टिंग पॉइंट नोट करने वाला ये आता है कि ग्लोबल नॉर्थ मतलब डेवलप्ड कंट्रीज और ग्लोबल साउथ मतलब वो कंट्रीज जो भी अंडर डेवलप्ड हैं या फिर डेवलपिंग फेज में हैं, उनके पॉइंट ऑफ व्यूज बहुत डिफरेंट थे। ग्लोबल नॉर्थ का बोलना था कि भाई सिर्फ हमें ओजोन डिप्लीशन पर और ग्लोबल वार्मिंग पर फोकस करना चाहिए, लेकिन ग्लोबल साउथ ने बोला कि नहीं, हमें साथ में डेवलपमेंट की भी बात करना चाहिए। भाई आप तो डेवलप्ड हो चुके हो, हम तो नहीं हुए, अभी हमें डेवलप करना है। तो ऐसा नहीं कि इन्वायरमेंट को बचाने के चक्कर में हम डेवलपमेंट ही रोक देंगे, तो हमें एक प्रॉपर लिंक बनाना पड़ेगा कि हम डेवलपमेंट भी करें और साथ में इन्वायरमेंट की सुरक्षा भी करें, इसे भी सही से मैनेज करें। तो ये जो रियो समिट थी ना, इसके कारण हमें अग्रीमेंट्स देखने को मिले थे बहुत सारी कंट्रीज के। इन्होंने बात करी थी कि कैसे हम डील करेंगे, भाई क्लाइमेट चेंज से डील करना है, बायोडिवर्सिटी की सुरक्षा करना है, फॉरेस्ट्री को देखना है।
और इसने एक डेवलपमेंट प्रैक्टिसेस की लिस्ट दी थी, रिकमेंड करी थी, उसे हम बोलते हैं एजेंडा 21। याद रखिएगा, एमसीक्यूज में आ जाता है। फिर इसके बाद अगला टॉपिक आता है कि कॉमन्स क्या होता है। देखिए, कॉमन्स वो रिसोर्सेस होती हैं जो किसी एक की नहीं होती, कोई एक उन्हें ओन नहीं करता है, बल्कि पूरी कम्युनिटी शेयर करती है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, आपको हमारी एप्लीकेशन और वेबसाइट पर हमारे बहुत ही शानदार क्लास ट्वेल्थ Humanities के प्रीमियम नोट्स देखने को मिल जाएंगे। अगर इन नोट्स से आप अपनी पढ़ाई करते हैं तो बहुत ही कम टाइम में आपका सिलेबस हो जाएगा। ये नोट्स एनसीईआरटी बेस्ड हैं, इसमें कुछ भी इंपॉर्टेंट मिस नहीं करा गया है। बहुत ही प्यारे नोट्स हैं, इतने प्रीमियम नोट्स आपको पूरे इंटरनेट पर Humanities के देखने को नहीं मिलेंगे। वैसे ही कुछ एरियाज और रीजन्स हैं हमारे वर्ल्ड में जो ऐसी जगहों पर लोकेटेड हैं जहां पर किसी एक का ज्यूरिसडिक्शन नहीं हो सकता, मतलब कोई एक कंट्री वहां पर अपने लॉज नहीं बना सकती, अपना जजमेंट नहीं दे सकती, और इन्हें सब मिलकर साथ में संभालते हैं। तो इन्हें हम बोलते हैं भाई क्या, ग्लोबल कॉमन्स या फिर रेस कम्युनिस ह्यूमैनिटेटिस। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नाम आपको लिखना पड़ेगा, एग्जाम में आता है। तो इंटरनेशनल कम्युनिटी को इन जगहों का ध्यान देना पड़ता है। एग्जाम्पल के लिए अर्थ का एटमॉस्फेयर हो गया, एंटार्क्टिका हो गया, ओशन फ्लोर हो गया, या फिर आउटर स्पेस हो गया। तो हमें ना बहुत सारे पाथ ब्रेकिंग अग्रीमेंट्स देखने को मिले जो बहुत इंपॉर्टेंट है, डेट्स आपसे बनना चाहिए। हमें एंटार्क्टिक ट्रीटी देखने को मिली 1959 में, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हमें देखने को मिला 1987 में, और 1991 में एंटार्क्टिक एनवायरमेंट प्रोटोकॉल। ये डेट्स याद रखिएगा। अब इसके बाद इस चैप्टर का हमारा सबसे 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक निकल कर आता है कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज। जो रियो डिक्लेरेशन था ना, वहां पर कुछ की पॉइंट्स निकल कर आए थे। पहला कि भाई स्टेट्स को कोऑपरेट करना चाहिए, हमें अर्थ के इकोसिस्टम को कंजर्व करना है, रिस्टोर करना है, हमें अर्थ को बचाना है। लेकिन साथ में हमने ये भी एक्नॉलेज करा कि जो डेवलप्ड कंट्रीज है जैसे यूएसए वगैरह है, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है। भाई आपने एनवायरनमेंट को खूब यूज़ करा, आप तो डेवलप हो गए, लेकिन वो कंट्रीज जो अंडर डेवलप्ड है या फिर डेवलपिंग है, उनकी सेम रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, अभी वो डेवलपमेंट के फेज में, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है, आपने एनवायरनमेंट को ज़्यादा खराब करा है तो आप ज़्यादा सही उसको अब करेंगे। तो कुल मिलाकर यही बोला गया कि जो डेवलप्ड कंट्रीज है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है, आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट फॉलो करना चाहिए, एनवायरनमेंट को ज़्यादा हार्म नहीं करना चाहिए, फ्यूचर जनरेशन के बारे में सोचना चाहिए, और आपको थर्ड वर्ल्ड के बारे में सोचना चाहिए, मतलब अंडर डेवलप्ड डेवलपिंग कंट्रीज के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि आपके ऊपर प्रेशर भी है और जो रिसोर्सेज अवेलेबल है वो बहुत कम है। तो 1992 United Nations Framework Convention on Climate Change, ये एक ट्रीटी हमें देखने को मिली थी। पहला पॉइंट निकल कर आया कि भाई पार्टीज, मतलब जितने भी मेंबर्स हैं उन सभी को क्लाइमेट को बचाना चाहिए, लेकिन इक्विटी के बेस पर, मतलब सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिफरेंट हैं, तो डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, मतलब कॉमन है, सबको करना एक ही चीज़ है, एनवायरनमेंट को बचाना है, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी अलग-अलग है, जिसने जितनी प्रॉब्लम पहुंचाई है उतना वो उसका भुगतान करेगा। फिर जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सबसे ज़्यादा है, क्योंकि ग्रीन हाउस गैस का जो एमिशन है इन्हीं ने सबसे ज़्यादा करा हुआ है, अगर हम पूरी हिस्ट्री को देख लेते हैं।
और अगर हम पर कैपिटा एमिशन की बात करते हैं किसकी, डेवलपिंग कंट्रीज की, तो उनका बहुत कम है। मतलब इंडिया, चाइना जो उस समय डेवलपिंग फेज में नए नए आए हुए थे उनका बहुत कम था, तो एकदम से आप नहीं बढ़ा सकते इनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ये पॉइंट निकल कर आते हैं। फिर इसके बाद इसी टॉपिक में अगर हम आगे बढ़ते हैं तो हमें क्योटो प्रोटोकॉल देखने को मिला था। इसका पर्पस क्या था? ये सेट करता है टारगेट इंडस्ट्रियलाइज कंट्रीज के लिए कि भाई आपको अपना ग्रीन हाउस गैस का एमिशन रिड्यूस करना है। लेकिन कुछ कंट्रीज को एग्जेम्प्ट कर दिया गया था कि नहीं, आपको ये सारे रूल्स फॉलो करने की जरूरत नहीं है। जैसे चाइना, इंडिया और बाकी जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, इनसे बोला गया था कि भाई आपका वैसे ही कम है, आप ज़्यादा एमिशन नहीं कर रहे हैं ग्रीन हाउस गैसेस का, तो अभी आपको इतने स्ट्रिक्ट रूल्स फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। ग्रीन हाउस गैसेस जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, मीथेन हो गया, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स हो गया, इन्हें बोला जाता है कि ग्लोबल वार्मिंग करते हैं, तो इन्हें रिड्यूस करना बहुत ज़रूरी है। ग्लोबल वार्मिंग से क्या होता है, टेम्परेचर एकदम बढ़ जाता है, आपने देखा है ग्लेशियर वगैरह पिघलने लग जाते हैं, बहुत प्रॉब्लम होती है। अगर हम इसके डिटेल्स की बात करते हैं तो इसे 1997 में अडॉप्ट करा गया था क्योटो जापान में, इसलिए इसका नाम पड़ा क्योटो प्रोटोकॉल, है ना। जो हमने पहले पढ़ा यूएनएफसीसीसी, उसी को देखकर इसको बनाया गया था, उसी के प्रिंसिपल्स को ये फॉलो कर रहा था। मतलब बात वही है कि सबकी कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। इसके बाद अगला टॉपिक आता है कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेस। ये वो रिसोर्सेस होती हैं जो एक ग्रुप वाले आपस में शेयर करते हैं, मतलब इन सभी के राइट्स ड्यूटीज रहते हैं, इन्हें पता रहता है कितना यूज करना है, कैसे मेंटेन करना है, मतलब ये आपस में कोऑपरेट करते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है, अगर हम इंडियन विलेज कम्युनिटीज की बात करते हैं तो इन्होंने बहुत अच्छे से एस्टेब्लिश करके रखा हुआ है कि किसके क्या राइट्स हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। ये रिसोर्सेज को बहुत अच्छे से मैनेज करते हैं। और इसके पीछे रीजन क्या है भाई, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है और साथ में ट्रेडिशन है। हमारा ट्रेडिशन ही ऐसा रहा है, अगर हम इंडिया की बात करते हैं कि हमने एनवायरमेंट की हमेशा से केयर करी है। लेकिन कुछ चैलेंजेस हैं, क्या है, प्राइवेटाइजेशन इतना देखने को मिल रहा है, एग्रीकल्चरल इंटेंसिफिकेशन इतना हो गया, हम इतना ज़्यादा पेस्टिसाइड्स फर्टिलाइजर वगैरह यूज़ कर रहे हैं, पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ गई है, इकोसिस्टम हमारा पूरा खराब हो गया है, जिस चक्कर में जो ये कॉमन प्रॉपर्टी है ना, इनकी साइज, क्वालिटी, एक्सेसिबिलिटी सब रिड्यूस हो गई है गरीब लोगों के लिए। इसके बाद एक बहुत ही प्यारा फिर एग्जाम्पल निकल कर आता है सेक्रेड ग्रोव्स का, फॉरेस्ट का एरिया जिसे लोग पवित्र मानते हैं, इंडिया के ट्रेडिशन में हमें देखने को मिलता है। साउथ इंडिया में ऐसे बहुत सारे फॉरेस्ट के एरियाज हैं जिन्हें लोग पवित्र मानते हैं। तो ये फॉरेस्ट भले ही स्टेट ओन्ड है, मतलब गवर्नमेंट ओन करता है, लेकिन फिर भी इन्हें मैनेज कौन करता है, लोकल विलेज की कम्युनिटीज। मतलब ये देखते हैं कि कैसे इसे संभालना है, कैसे इसे ठीक करना है, क्योंकि इन इलाकों को, इन एरियाज को ये पवित्र मानते हैं। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि इन्वायरमेंटल इश्यूज में इंडिया का क्या स्टैंड है। तो हमने क्योटो प्रोटोकॉल की बात करी थी, इसे अगस्त 2002 में इंडिया ने साइन भी करा और अडॉप्ट भी करा, चाइना ने भी कर लिया था। इसके बाद बहुत सारे क्रिटिक्स है जो पॉइंट करते हैं कि इंडिया, चाइना, बाकी जो डेवलपिंग नेशन है, ये भी बहुत जल्दी मेजर कंट्रीब्यूटर्स बनने वाले हैं किसके, ग्रीन हाउस गैस एमिशन के। मतलब ये भी वही पोल्यूशन करेंगे जो डेवलप्ड कंट्रीज करती आ रही हैं। लेकिन इंडिया ने बोला भाई, जो यूएनएफसीसीसी में हमने बात करी थी कि भाई कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो पास्ट में अगर हम जाके देखते हैं तो हमने देखा है डेवलप्ड कंट्रीज ने बहुत ज़्यादा पॉल्यूट करा है एनवायरनमेंट को, तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है, हमारी कम है।
लेकिन इसके बाद बात वही है, सुनने में यह आता है कि धीरे धीरे बोला जा रहा है कि जो ये यूएनएफसीसीसी हुआ था, इसके जो भी सेट ऑफ रूल्स थे उन्हें हम पर भी इंप्लीमेंट कर दिया जाएगा। लेकिन इंडिया इसे अपोज करता है। इंडिया बोलता है नहीं, हम आपको डेटा दिखा सकते हैं। अगर हम डेटा की बात करते हैं तो इंडिया का जो पर कैपिटा एमिशन है वो कितना था भाई 2000 में 0.9 टन्स, और 2030 में कितना हो जाएगा 1.6 टन्स हो जाएगा। लेकिन अगर हम इसे वर्ल्ड के एवरेज से कंपेयर करते हैं तो 2000 में वर्ल्ड का एवरेज क्या था 3.8, मतलब इंडिया का एवरेज से बहुत कम है। तो ये बोलना कि इंडिया भी एक मेजर कंट्रीब्यूटर बन जाएगा बहुत ही फालतू बात है। इसके बाद 1997 में इंडिया ने सोचा चलो देखते हैं कि जो हमें रियो डी जेनेरो में अर्थ समिट देखने को मिली थी उसका आउटकम क्या आया। तो इंडिया बहुत डिसअपॉइंट हुआ ये देखकर कि कोई भी फाइनेंशियल और टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट हमें नहीं मिला। इस समिट में यह भी बोला गया था कि अंडर डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज को जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उन्हें सपोर्ट देना चाहिए, मतलब फाइनेंशियल सपोर्ट दो, अपनी टेक्नोलॉजी उनको दो जिससे वो भी जल्दी जल्दी डेवलपमेंट कर पाएँ। लेकिन ये कुछ भी हमें देखने को नहीं मिला। तो इंडिया को बिल्कुल भी चीज़ अच्छी नहीं लगी। तो इसके बाद इंडिया ने यह भी बोला कि जो सार्क है, सार्क के बारे में हमने पढ़ा हुआ है कि सार्क के लोगों को साथ आना चाहिए और साथ आकर अपनी आवाज़ ग्लोबल लेवल पर उठाना चाहिए और इन्वायरमेंटल इश्यूज से डील करना चाहिए, वरना हमारा डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो पाएगा। फिर इसके बाद इंडिया ने बहुत सारी चीज़ें करी है इन्वायरमेंट के लिए। हमारा जो नेशनल ऑटो फ्यूल पॉलिसी है वो बोलती है भाई कि जितनी भी गाड़ी वगैरह है उसमें क्लीनर फ्यूल यूज होना चाहिए। 2001 में हमारा एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट आया जिसने एनर्जी एफिशिएंसी को बूस्ट करा। फिर इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 में हमें देखने को मिला जो प्रमोट करता है रिन्यूएबल एनर्जी को। फिर हमने रिसेंट में बहुत सारे स्टेप्स लिए हैं, जैसे अब हम क्लीन कोल टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर रहे हैं, मतलब हम इस तरीके से प्रोडक्शन करेंगे जिससे ज़्यादा पोल्यूशन वगैरह ना हो, है ना। तो ये हमें देखने को मिला। साथ में हमने नेचुरल गैसेस को भी यूज़ करना स्टार्ट करा है, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर अगर हम बायोडीजल मिशन की बात करते हैं तो 11 मिलियन हेक्टेयर लैंड ऐसा है जिसे हम यूज़ कर रहे हैं बायोडीजल को प्रोड्यूस करने के लिए। फिर पेरिस अग्रीमेंट, इसमें भी क्लाइमेट चेंज की बात करी गई थी, ट्रीटी हुई थी, इसे भी हमने रेटिफाई, मतलब इसे भी हमने अप्रूव करा 2016 में। फिर रिन्यूएबल एनर्जी की बात करते हैं तो पूरे वर्ल्ड में one of the largest programme है इंडिया का। तो इंडिया बहुत कुछ करता है एनवायरनमेंट के लिए। अब इसके बाद हमारा अगला टॉपिक आता है इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स वन और मैनी। तो देखिए अगर हम इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स की बात करते हैं तो हमें अक्सर देखने को मिलता है कि गवर्नमेंट इन्हें इनिशिएट नहीं करता है, वो लोग जो इन्वायरमेंट को लेकर कॉन्शियस हैं वो आगे बढ़ते हैं, ग्रुप्स वगैरह फॉर्म करते हैं और फिर हमें इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स देखने को मिलते हैं। ये लोकल लेवल और इंटरनेशनल लेवल दोनों में ऑपरेट करते हैं। ये रिप्रेजेंट करते हैं पूरे वर्ल्ड वाइड के कुछ ऐसे सोशल मूवमेंट्स जो बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट हैं, डाइवर्स हैं, पावरफुल हैं। तो एक बहुत ही यूनिक कैरेक्टरिस्टिक हमें देखने को मिलती है। आपने बहुत सारे इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स के बारे में सुना होगा। ये क्या प्रमोट करते हैं? न्यू पॉलिटिकल एक्शन कि आपको ऐसे काम करना चाहिए, नए आइडियाज, लॉन्ग टर्म विजन कि हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट कैसे करना चाहिए। अब अगर हम कुछ इन्वायरमेंटल मूवमेंट के एग्जाम्पल्स की बात करते हैं तो साउथ में हमें फॉरेस्ट मूवमेंट्स देखने को मिलते हैं, जैसे Mexico, Chile, Brazil, Malaysia, Indonesia, Africa, India की हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं।
लेकिन एक बहुत मेजर चैलेंज इनके सामने वो क्या है कि भाई जो डिफॉरेस्ट्रेशन इतनी तेज़ी से हो रहा है, इस चक्कर में ना भाई इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा खतरा है। मतलब इन लोग इतनी सारी एक्टिविटीज़ करते हैं, इतना ज़्यादा गवर्नमेंट वगैरह को चैलेंज करते हैं, लेकिन उसके बाद भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। फिर इन मूवमेंट्स में हमें ये भी देखने को मिला कि मिनरल्स की इंडस्ट्री को भी इन लोग रजिस्ट करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि भाई लैंड वाटर को ये अफेक्ट करते हैं, बहुत डिस्प्लेसमेंट हमें कम्युनिटीज़ का देखने को मिलता है, उन्हें हार्म पहुंचता है और जो वहाँ का नेटिव वेजिटेशन है वो भी पूरा खराब हो जाता है। जो साउथ की इकोनॉमीज हैं वहाँ पर लिबरलाइजेशन हो रहा है, मल्टीनेशनल कंपनीज आती हैं, सेटअप वगैरह करती हैं, वहाँ की रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करती हैं, ये चीज़ सही नहीं है। इस चक्कर में इकोलॉजिकल सोशल दोनों इश्यूज होते हैं, हमने ग्लोबलाइजेशन वाले चैप्टर में भी पढ़ा हुआ है। फिर यहाँ पर फिलीपींस का एग्जाम्पल आता है, एक वाइड स्प्रेड हमें अपोजिशन देखने को मिला किसका, ऑस्ट्रेलियन वेस्टर्न माइनिंग कॉर्पोरेशन था उसके खिलाफ। और एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि ऑस्ट्रेलिया के लोगों ने भी इसको अपोज करा। उनका कहना था नहीं भाई आप सही काम नहीं कर रहे हो, आप ये माइनिंग वगैरह करते हो, फिर न्यूक्लियर एनर्जी के लिए इसे यूज़ करते हो, तो उनके एंटी न्यूक्लियर सेंटीमेंट्स थे। साथ में जो इंडिजिनस पीपल हैं आप उन्हें डिस्प्लेस करते हो, उनकी कम्युनिटीज़ को हार्म पहुंचाते हो, तो इसलिए अपोजिशन हमें देखने को मिला। तो ये एक शानदार एग्जाम्पल निकल कर आता है इस चीज़ का। फिर इन्हीं मूवमेंट्स में हमें एंटी डैम मूवमेंट्स भी देखने को मिलते हैं। जब कभी भी मेगा डैम प्रोजेक्ट्स वगैरह रहते हैं तो बहुत सारे लोग अपोज करते हैं ग्लोबली कि ये चीज़ें सही नहीं है, बहुत सारे लोगों को डिस्प्लेस करना पड़ता है, आप एक्सप्लॉइट करते हो, लोगों को सही से वाटर नहीं मिल पाता है। तो यही बोला जाता है कि भाई सस्टेनेबल रिवर मैनेजमेंट हमें करना चाहिए। फिर देखते देखते ये मूवमेंट प्रो रिवर मूवमेंट्स में भी कन्वर्ट हो जाते हैं। मेनली बात करी जाती है कि इक्विटेबल यूज करना चाहिए, सबको मौका मिलना चाहिए, सस्टेनेबल यूज करना चाहिए रिवर सिस्टम का। यहाँ पर अगर हमें की हिस्टोरिकल मूवमेंट की बात करते हैं तो हमें फ्रैंकलिन रिवर कैंपेन देखने को मिला नाइनटीन एटीज़ में। ये ऑस्ट्रेलिया का पहला मेजर हमें देखने को मिला था कैंपेन। इसमें फ्रैंकलिन रिवर को बचाने की बात करी जा रही थी और साथ में आसपास का जो फॉरेस्ट रीजन है उसे भी प्रिजर्व करने की बात करी जा रही थी। तो ये एक मेजर हमें एंटी डैम मूवमेंट देखने को मिला था। एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि आजकल ना मेगा डैम प्रोजेक्ट्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए। अगर हम साउथ की कंट्रीज की बात करते हैं, एग्जाम्पल के लिए Turkey, Thailand, South Africa, China, Indonesia, तो बहुत सारे हमें मेगा डैम प्रोजेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं, जिस कारण मूवमेंट्स भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। इंडिया की बात करते हैं तो भाई इंडिया में तो हमें बहुत सारे मूवमेंट्स देखने को मिले हैं, हमने इसके बारे में पढ़ा हुआ है। Pro river, anti dam movements हमें देखने को मिलते हैं। नर्मदा बचाओ आंदोलन आप सबने सुना होगा, इंडिया का बहुत जाना माना मूवमेंट है। इंडिया में हम क्या है, रिवर कंजर्वेशन की तो बात करते ही हैं, लेकिन एक और बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट वो ये है कि इंडिया के मूवमेंट नॉन वायलेंट होते हैं। अब इसके बाद हम रिसोर्स जियोपॉलिटिक्स की बात कर लेते हैं। रिसोर्स जियोपॉलिटिक्स का सिंपल मतलब होता है कि किसे क्या मिलेगा, कब मिलेगा, कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा। मतलब रिसोर्सेज की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो रिसोर्सेज में कब, क्या, कैसे, कहाँ, क्या मिलेगा, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट रिसोर्सेस हैं। ऑयल की अगर हम बात करते हैं तो ये ट्वेंटी सेंचुरी में ग्लोबल इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा क्रूशियल था। इसे हम इधर उधर पोर्ट कर सकते थे, आपने देखा भी होगा पुरानी मूवीज़ में शिप वगैरह में ले जा रहे हैं, तो पोर्टेबल था, साथ में इनडिस्पेंसिबल, मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। ज़्यादातर जो हमें पॉलिटिकल मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलते थे वो ऑयल के कंट्रोल को लेकर ही रहते थे कि मतलब किसको कितना मिलना है, कैसे मिलना है, तो कैप्चर कर रहे हैं, कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। स्पेशली हमें वेस्ट और सेंट्रल एशिया में देखने को मिलता था। गल्फ रीजन की अगर हम बात करते हैं तो ये थर्टी परसेंट वर्ल्ड का ऑयल प्रोड्यूस करता है और 64 परसेंट ये रिजर्व्स होल्ड करता है। मतलब आप सोच लीजिए इतना इंपॉर्टेंट है ये, इसलिए इसलिए यहाँ की जितनी भी कंट्रीज है वो इतनी रईस होती जा रही हैं, डेवलप्ड होती जा रही हैं, क्योंकि बहुत प्रॉफिट उन्हें मिल रहा है ना, तो जो ये डिमांड बढ़ रहा है उसे यही मीट कर सकते हैं। फिर इसमें अगर हम सऊदी अरेबिया की बात करते हैं तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और इसके पास 25 परसेंट है ग्लोबल रिजर्व्स का। इसे कौन फॉलो कर रहा है? इराक। इराक हमारा सेकेंड लार्जेस्ट नोन रिजर्व्स वाला कंट्री है और इसके बाद पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। बोला जाता है कि इराक को अभी हमने अच्छे से देखा नहीं है, मतलब बहुत सारा इराक का एरिया ऐसा है जहाँ पर अगर हम जाएंगे, थोड़ा खुदाई वगैरह करेंगे अच्छे से, वहाँ पर हम साइंटिफिक रिसर्च वगैरह करेंगे तो हो सकता है कि सबसे ज़्यादा रिजर्व्स हमें इराक में ही देखने को मिल जाएं। फिर यहाँ पर यह भी पॉइंट है कि जो मेजर कंज्यूमर्स हैं जैसे United States, Europe, Japan, India, China, ये ऑयल रिच रीजन से बहुत दूर हैं, तो हमें इंपोर्ट कराना पड़ता है, ये हम सबको पता है। फिर इसके बाद अगली रिसोर्स इसमें आती है वाटर। ऑयल की बात कर लिया, वाटर की करते हैं। वाटर स्कारसिटी हम सबको मालूम है, रीजनल डिफरेंसेस हम सबको मालूम है, तो वाटर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हमें देखने को मिलता है ग्लोबल पॉलिटिक्स में। हमने इंडिया पाकिस्तान के बारे में पढ़ा हुआ है कि वाटर को लेकर प्रॉब्लम होती है, और भी पढ़ा हुआ है, कॉमेंट्स में आप मुझे बताना। मतलब एक्सपर्ट्स तो प्रेडिक्ट करते हैं वाटर वॉर्स, मतलब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में सबसे कॉमन यही हो जाना है, क्योंकि वाटर रिसोर्सेज को लेकर बहुत दिक्कतें होंगी, शेयरिंग को लेकर प्रॉब्लम होंगी, कॉन्फ्लिक्ट वगैरह देखने को मिलेंगे। मेन प्रॉब्लम यह है कि जो अप स्ट्रीम कंट्रीज है, जैसे वाटर फ्लो हो रहा है, तो सबसे पहले जिसके पास रिवर गुजरता है वो उसको यूज करता है, डैम वगैरह बना लेता है, ज़्यादा यूज कर लेता है। तो जो डाउन स्ट्रीम वाली कंट्रीज है जिनके पास वाटर बाद में पहुंचता है उन्हें दिक्कत होती है, तो फिर कॉन्फ्लिक्ट हमें देखने को मिलते हैं। नाइनटीन फिफ्टीज और नाइनटीन सिक्सटीज में इसराइल, सीरिया और जॉर्डन के बीच में हमें कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिले जॉर्डन और यारमुक रिवर के लिए, ठीक है। फिर टर्की, सीरिया, इराक में भी हमें टेंशन देखने को मिले यूफ्रेट्स रिवर को लेकर। क्लास इलेवंथ हिस्ट्री में आपने इसको पढ़ा होगा। तो जो स्टडीज हुई हैं वो यही इंडिकेट करती हैं कि वो कंट्रीज जहां पर हमें रिवर की शेयरिंग देखने को मिलती है वहां पर ज्यादातर मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट हमें देखने को मिल जाते हैं। हमने इंडिया के बारे में पढ़ा हुआ है। फिर इसके बाद हमारा आखिरी टॉपिक आता है indigenous people and their rights. तो यूएन ने बहुत अच्छे से इन्हें डिफाइन करा हुआ है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आपको यही डेफिनेशन लिखना पड़ेगा कि इंडिजिनस जो पॉपुलेशन है वो कंप्राइज करती है उन लोगों के डिसेंडेंट्स, मतलब उन लोगों के वंशजों को जो इस टेरिटरी में तब से रह रहे हैं जब नए एथनिक या फिर कल्चर के लोग आए और इन पर उन्होंने अपना कब्जा जमा लिया। मतलब एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो बहुत पहले समय से रह रहे हैं, फिर दूसरे कल्चर और एथनिक ग्रुप के लोग आए और उन्होंने इस पूरी टेरिटरी को कैप्चर कर लिया, यहाँ पर अपना कल्चर ले आए, सब कुछ ले आए। तो जो ये लोग हैं ना, ये इंडिजिनस लोग हैं, यहाँ बहुत पहले से रह रहे हैं, इनका अपना ट्रेडिशन, अपना कल्चर है, लेकिन अब आपने इनके ऊपर अपनी टेरिटरी बना ली है, इनको कैप्चर कर लिया है इस एरिया को, और अब आपका इन्फ्लुएंस यहाँ पर देखने को मिलता है। तो आज के समय में जितने भी इंडिजिनस लोग हैं उनका खुद का सोशल, इकोनॉमिक, कल्चरल ट्रेडिशन हमें देखने को मिलता है।
मतलब जिस भी कंट्री के वो पार्ट है, मतलब अभी कंट्री बन चुकी है, पहले तो वहाँ पर जंगलों में रह रहे हैं, किसी एरिया में रह रहे हैं, तो उस कंट्री के ट्रेडिशन वगैरह को इतना फॉलो नहीं करते जितना खुद के कल्चर और ट्रेडिशन को करते हैं। तो पार्ट उसी कंट्री का है, लेकिन उनके खुद के अपने कल्चर ट्रेडिशन हमें देखने को मिल जाते हैं। तो अप्रॉक्सीमेटली थर्टी करोड़ इंडिजिनस पीपल हमें पूरे वर्ल्ड में देखने को मिल जाते हैं। फिर इसी थर्टी करोड़ डेटा को अगर हम और डिटेल में पढ़ते हैं तो डेटा निकल कर आ जाता है, इसे आप ज़रूर से देखिए। ट्वेंटी लाख इंडिजिनस पीपल हमें कॉर्डिलेरा रीजन में देखने को मिलते हैं फिलीपींस में। टेन लाख मैपुचे पीपल हमें देखने को मिलते हैं चिली में। सिक्स लाख हमें ट्राइबल इंडिविजुअल चित्तागोंग हिल में देखने को मिल जाते हैं बांग्लादेश के ट्रैक में, हमने पढ़ा हुआ है इसके बारे में। Thirty five lakh North American natives हमें देखने को मिल जाते हैं। फिफ्टी थाउजेंड हमें कूना लिविंग देखने को मिल जाते हैं ईस्ट ऑफ पनामा कैनाल में, और हमें ten lakh small peoples of the Soviet north भी देखने को मिलते हैं। तो ये नाम है, इन्हें याद रखना जरूरी है। सीयूटी वगैरह में क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, बोर्ड्स में इतने नहीं आते। जैसे बाकी सोशल मूवमेंट्स होते हैं वैसे ही इंडिजिनस पीपल ने भी अपना स्ट्रगल बताया है, सब कुछ अपने बारे में बताया है कि हम क्या चाहते हैं, हमारे भी राइट्स हैं, इन्होंने अपनी बातें भी करी हुई हैं। तो अगर हम वर्ल्ड पॉलिटिक्स में इंडिजिनस लोगों की आवाज़ की बात करते हैं तो इन्होंने भी ये बोला है कि भाई हमें इक्वल राइट्स चाहिए, जैसे ग्लोबल कम्युनिटी में बाकी बाकी लोग भी पार्ट हैं वैसे ही हम भी पार्ट बनना चाहते हैं, हमारे भी राइट्स हैं, हमारी भी ज़िंदगी है, हम किसी से कम नहीं हैं। ये गवर्नमेंट से अर्ज करते हैं कि गवर्नमेंट इन्हें एक्नॉलेज करे, गवर्नमेंट ये माने कि इनकी अपनी खुद की एक आइडेंटिटी है, अपना कल्चर है, ट्रेडिशन है, इन्हें एज इट इज एक्सेप्ट करे। तो जो इंडिजिनस पीपल है ये सेंट्रल साउथ अमेरिका में रिसाइड करते हैं, अफ्रीका में करते हैं, इंडिया में करते हैं। इंडिया में हम ट्राइबल्स बोलते हैं, साउथ ईस्ट एशिया में करते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है कि अगर हम हिस्ट्री में पीछे जाते हैं ना तो बहुत सारे आज के जो आइलैंड नेशन है, जैसे कि ओशियाना रीजन में अगर हम बात करते हैं, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड को इंक्लूड करते हैं, तो पहले किसका घर था? ये कुछ एथनिक ग्रुप्स का, कुछ आज के इंडिया में अगर हम ट्राइबल्स की बात करते हैं, इंडिजिनस लोगों की बात करते हैं, उनका घर था। जैसे यहाँ पर पॉलिनेशियन, मेलानेशियन, माइक्रोनेशियन, इन लोगों का हजारों साल तक घर था। अब हम थोड़ा अगर इंडिया की तरफ आते हैं तो देखिए इंडिया में इनकी आइडेंटिटी क्या है। हमारे यहाँ इंडिजिनस पीपल की अगर हम बात करते हैं तो हम टिपिकली शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बात करते हैं। नियरली एट परसेंट जो इंडिया का पॉपुलेशन है, आपको पता होना चाहिए। सबसिस्टेंस प्रैक्टिसेस मतलब जो इंडिजिनस कम्युनिटीज़ है ना, ये एग्रीकल्चर पर रिलाई करती हैं, इसी से इनका लाइवलीहुड चलता है। तो इनके पास क्या है, अगर हम हज़ारों साल पहले जाते हैं तो इन लोग जैसे जंगल वगैरह में रह रहे हैं या कहीं भी रह रहे हैं तो पूरा जो फॉरेस्ट है वो इनका होता था, तो ये उसी को कल्टीवेट करते थे, अपनी ज़िंदगी जीते थे। लेकिन आजकल हमने पूरी चीज़ों को कैप्चर कर लिया है, इन्हें बहुत ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट का सामना करना पड़ा है। जब ब्रिटिशर इंडिया में आए, उन्होंने कॉलोनीज फॉर्म करी, तो यही हुआ भाई, इनका जो ट्रेडिशनल लैंड एक्सेस था उसे छीन लिया गया, डिस्प्लेसमेंट देखने को मिला, इन्होंने एक्सप्लॉइट करा उनकी टेरिटरीज को, ब्रिटिशरों ने भी इन्हें बहुत परेशान करा।
फिर इसके बाद अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन की बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, तो बात वही है कि कॉन्स्टिट्यूशन में आपने इनको प्रोटेक्शन वगैरह दिया है, इनके राइट्स की आप बात करते हैं, लेकिन जो डेवलपमेंट हुआ है ना उसका इन्हें ज़्यादा कोई भी फायदा नहीं मिला। पोस्ट इंडिपेंडेंस प्रोजेक्ट्स इतने सारे हुए, आपने इंडस्ट्रियलाइजेशन करा, ये करा, वो करा, लेकिन इनका इतना आपने डेवलपमेंट वगैरह नहीं करा, इन्हें बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। अगर हम डोमेस्टिक और इंटरनेशनल दोनों पॉलिटिक्स की बात करते हैं ना, तो इनके राइट्स को बहुत समय तक ओवरलुक करा गया, इनके राइट्स के बारे में किसी ने सोचा ही नहीं। लेकिन हमें देखने को मिला है नाइनटीन सेवेंटीज़ के बाद जो ग्लोबल लेवल पर ना जो ट्राइबल लोग हैं या फिर जितने भी इंडिजिनस ग्रुप्स हैं उनके लीडर सामने आए, यूनाइट हुए, उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई है। इनके लीडर सामने आए, इन्होंने अपनी बात रखी है कि हमारी भी कुछ इच्छाएं हैं, हमारे भी राइट्स हैं। तो हमें देखने को मिला formation of World Council of Indigenous People 1975 में, और इसे कंसल्टेटिव स्टेटस भी मिला। मतलब यूएन में अगर कुछ भी होना है तो इनका कंसल्टेशन लिया जाता है, इन्हें इंक्लूड करा जाता है अगर कोई भी बात हो रही है। बहुत सारे जो एंटी ग्लोबलाइजेशन मूवमेंट्स होते हैं वो भी इनकी बात करते हैं, इनके राइट्स की बात करते हैं कि ग्लोबलाइजेशन से इनको क्या प्रॉब्लम हो रही है, इनका एक्सपीरियंस शेयर करते हैं और इनके राइट्स की बात करते हैं, इनके सेफ्टी की बात करते हैं। तो इसी के साथ हमारा ये वाला चैप्टर कंप्लीट होता है। ऊपर एंड स्क्रीन में पूरी प्लेलिस्ट डाल रहा हूँ, हमारे प्रीमियम नोट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करिएगा, प्लीज दोस्तों के साथ शेयर करिए, कॉमेंट कर दीजिए। बाकी मैं आपसे मिलता हूँ आगे बहुत सारी वीडियोस में। इस वीडियो के लिए इतना ही। साइनिंग ऑफ, गुरु टेंगुरिया।